हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai और आपका स्वागत है Pharmahuts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक कॉमन सी प्रॉब्लम के बारे में जो आजकल ज़्यादातर लोगों में देखने को मिल रही है और उसकी medicine के बारे में। आ, दोस्तों, अगर देखा जाए तो अभी मौसम चेंज हो रहा है और जब मौसम चेंज होता है, चाहे सर्दी से गर्मी हो या गर्मी से सर्दी आ रही हो, तो ऐसे में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो लोगों में सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, शरीर में हरारत, ये सारे लक्षण दिखाई पड़ते हैं और इस प्रकार की बीमारी दिखाई पड़ती है। यानी कि आपको पता होगा कि जब मौसम चेंज होता है तो कहीं ना कहीं आप में जो सर्दी जुकाम के लक्षण हैं वो देखने को मिलते हैं। जल्दी से सर्दी जुकाम की कोई medicine नहीं लेता है, कोई दवा नहीं लेता है, लेकिन सर्दी जुकाम की दवा तब लेनी पड़ती है जब जुकाम और सर्दी के साथ में आपको फीवर हो जाता है और फीवर के साथ में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, शरीर में बहुत ज़्यादा हरारत बनी रहती है, कुछ करने का मन नहीं करता है और खांसी आने लगती है। तो ऐसे में आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये सर्दी जुकाम होता क्यों है और क्या क्या लक्षण हैं, तो आप कौन सी medicine यहाँ पे लेने वाले हैं। यानी मैं आपको कुछ ऐसे medicine का कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ जो अगर आपके पास है तो इन सभी प्रॉब्लम से आपको निजात मिल जाएगी। तो चलिए देखते हैं वो कौन सी medicine होती हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर बात करें कि मौसम जब चेंज होता है तो हम बीमार क्यों होते हैं, तो उसमें सबसे बड़ी रीज़न, सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है कि जब मान लीजिए गर्मी है और गर्मी से सर्दी आ रही है तो रात में तो सर्दी होती है, दिन में गर्मी होती है, तो एक तो सर्द गर्म का मौसम हो जाता है तो हमारा शरीर उसको बैलेंस नहीं कर पाता है, तो ऐसे में हमारी तबीयत खराब होती है और हमें ये सारे लक्षण आते हैं। या फिर जैसे कि सर्दी होती है, सुबह से हम उठते नहीं है जल्दी से, तो हमारे उठने का टाइमिंग बिगड़ जाता है। या फिर कई बार हम रात में ठंडा पानी पी लेते हैं, उसकी वजह से हमारा शरीर उसको बैलेंस नहीं कर पाता है। या फिर कई बार लोग कम कपड़े पहनते हैं क्योंकि ठंड गर सुबह गर्मी लग रही है, रात में दिन में गर्मी आ रही है, रात में ठंडक आ रही है, तो ऐसे में उसकी वजह से भी हमारा शरीर इसको बैलेंस नहीं करता, जिसकी वजह से फीवर आता है, सर्दी जुकाम होता है। तो इन सबसे बचने के लिए सबसे पहले अवेयर रहें। जब भी अब सर्दी आ रही है तो कपड़े सही से पहने रात के टाइम पे, है ना, और ज़्यादा से ठंडी से बचें, बहुत ज़्यादा ठंडे में ना रहें, शीत में ना रहें, छत पे ना रहें, है ना, नहीं तो ये सारी समस्या आएगी। और अगर आपको सांस से संबंधित समस्या है तो बिल्कुल आप ध्यान रखें कि आप शीत से दूर रहें, सर्दी से दूर रहें, नहीं तो आपको ज़्यादा समस्या हो सकती है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि कौन सी medicine हम लोग यूज़ करते हैं, यानी कौन सी medicine कितनी डोज में लेनी है। तो यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ आपको पांच medicine, जिसमें आप चार ले सकते हैं, एक तो कॉम्बिनेशन में आपको दे ही दी जाती है। वो कौन कौन सी medicine है, इसमें एक medicine होगी जो आपके शरीर में दर्द और बुखार के लिए होगी। एक होगी क्योंकि दर्द और बुखार यानी N S A I D analgesics जब आप लेते हैं तो वो गैस बनाती है, तो गैस ना बनाए। एक आपको जुकाम की होगी, यानी जुकाम हुआ है, सर्दी जुकाम हुआ है उसके लिए। और यहाँ पे एक जो medicine होगी वो एंटीबायोटिक होगी, यानी ये चार medicine का कॉम्बिनेशन। और इनके साथ में हमें क्या देना होता है, एक विटामिन की गोली, क्योंकि विटामिन की गोली आपने आपको जो बाकी की Medicine हैं वो सही से काम करती हैं और आपको थोड़ा सा एनर्जी भी मिलती है। तो कौन कौन सी चीज़ लेनी है, कौन कौन सी medicine, मैं आपको ब्रांड भी बता देता हूँ और नाम बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको ये चार Medicines लेनी है, जिसमें एक लेना है निम्प्रेक्स टैबलेट्स। निम्प्रेक्स के अंदर में निमोस्लाइड और पैरासीटामॉल होता है, तीन सौ एम जी और एक सौ हंड्रेड एम जी, यानी तीन सौ पच्चीस एम जी और हंड्रेड एम जी के कम्बिनेशन में आता है निम्प्रेक्स टैबलेट, इसको ले सकते हैं। इसके अलावा आपको लेनी है एक एंटीबायोटिक जिसमें होता है ओ जेनफ्लॉक्स आता है, ओफ्लॉक्सासिन टैबलेट्स आती हैं दो सौ एम जी की, उसको ले सकते हैं। ये दो medicine हो गई। दोस्तों आपको तीसरी medicine यहाँ पे लेनी है एसिलॉक। एसिलॉक आप 150 फिफ्टी एम जी ले सकते हैं। एसिलॉक के अंदर में रेनिटिडीन होता है और इसके साथ में आपको लेना है एक और टैबलेट जो है सॉल्बिन एम के नाम से आती है या एम सॉल्बिन के नाम से आती है, जो सर्दी जुकाम के लिए होती है, जिसमें एम्ब्रोक्सोल एम्ब्रोक्सोल होता है एंड टर्बियोनालिन होता है और साथ में गुआफेंसिन होता है। ये तीन चीज़ें जो आपको खांसी आ रही है, सांस लेने में दिक्कत आ रही है, है ना, आपको कफ की प्रॉब्लम है, तो उसके लिए ये टैबलेट होती है। तो ये चार टैबलेट लेनी है। इसके साथ में आप विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी ले सकते हैं। और ये चारों Medicines जो होती हैं वो आपको लेनी है सुबह शाम एक एक गोली करके, और आपको करीब दो से तीन दिन खाना है, यानी चार से छः खुराक ही medicine लेनी है, इससे ज़्यादा आप ना लें, नहीं तो आपका जुकाम जम सकता है, प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, इसको लेंगे तो आपके आपका जुकाम टोटली सही नहीं होगा, लेकिन आपके शरीर में जो दर्द हो रहा है, जो प्रॉब्लम आ रही है, हरारत है, खांसी आ रही है, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। I think आप medicine के बारे में समझ चुके होंगे क्योंकि मैंने आपको सामने यहाँ पे लगा दिया है। यहाँ पे जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स टैबलेट होती है दोस्तों, आप इसे ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं। और अगर आप इसे ले रहे हैं तो इसे रात में सोते टाइम ही लेना है, एक टाइम दिन में लेना है, यानी कि सारी गोली अगर आप चार गोली खाओगे, सारी गोली, तो आपको इसको दो ही खाना पड़ेगा। ठीक है, ये याद रखिएगा। तो ये इस प्रकार की अगर हम medicine लेते हैं तो सर्दी जुकाम के से हमें राहत मिलती है और हमें जो सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है। दोस्तों इस वीडियो को बंद करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास शेयर करिएगा इस तरह की वीडियो देखने के लिए। और हमारा हेल्थ होम केयर चैनल भी दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और हमारा हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।